दूर आस्मान पर चमकता हुआ चांद किसे नहीं भाता वैसा ही चांद अब आपको जमी पर देखने को मिलेगा दुबई अपनी गगन चुम्बी और खुबसूरत इमारतों के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है इसी में से एक है बुर्ज खलीफा जिसे देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग आते है लेकिन अब दुबई ने आस्मान से चांद को जमी पर उतारने का फैसला किया है दरसल दुबई में एक विशाल मून रेजॉर्ट बनाने की तयारी चल रही है बोला चाह रहा है हर साल या 25 लाग से भी जादा परियटकों को आकरशित करेगा चंद्रमा आकार के इस मेगा रेजॉर्ट के अंदर आधुनिक सुक्सुविधाय तो होंगी ही साथ में होंगी नाइट लब, वेलनेस सेंटर्स, इत्यादी चांद जैसे दिखने वाले गोले की परिधी 622 मीटर बनाने की योजना है इनकी इस डिस्क में सबसे उपरी मंजिला का 23% हिस्सा होगा कसीनो 9% हिस्सा होगा नाइट कलब के लिए और 4% होगा रेस्टरांट के लिए छट में होगा बीच कलब, लगून और एमपी थेटर जैसी सारी सुक्सुविदाएं बोला चाह रहा है इस प्रोजेट को बनाने में 4 साल का समय लगेगा और हो सकता है 2026 या 2027 से पहले परिटकों के लिए ये ना खुले बड़ 2027 तक तो ये खुली जाएगा और हर कोई चान को जमी पे देख सकता है दुबई मून से सालाना हजारो करोडों रुपे की कमाई होगी इनकी रिपोर्ट के अनुसार एक साल में देड़ अरब यूरो के करीब होगी इनकी कमाई जबकि इसे बनाने में लगभग 5 अरब डॉलर से भी जादा खर्चा आएगा तो अब सोचिए अब है इंतिजार दुबई मून का और जमी पे चान्द को देखने का धन्यवाद